Welcome to chemistry class. In this lecture we will discuss about the discovery of protons. In, in last lecture we already discussed about the discovery of electrons. तो देखिएगा डिस्कवरी ऑफ प्रोटॉन्स कैसे हुआ आपका, ठीक है। तो हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को। तो वहाँ पर आपका क्या था, एक डिस्चार्ज ट्यूब थी। डिस्चार्ज ट्यूब में हमने क्या किया था, <coughs> हमने क्या ऑब्जर्व किया था डिस्चार्ज ट्यूब में कि जो आपका कैथोड रे, कैथोड से एनोड की ओर कुछ पार्टिकल्स आपके चलते हुए नज़र आते हैं, ठीक है, एनोड की साइड में, तो हम उसको कैथोड रेज बोलते हैं। अब एनोड रेज में क्या होता है, जिस तरीके से आपका इसके अपोजिट एक आपके नज़र आते हैं जो कैथोड से, जो आपका एनोड से कैथोड की ओर चलते हैं, ठीक है ना। तो वो एनोड से कैथोड की ओर जो चलते हैं वो किस कारण से होते हैं, क्योंकि जो गैस उसके अंदर भरी हुई थी, जो गैस के आपका एटम था, वो जो इलेक्ट्रॉन, जो गैस का जब आयनाइज होती है तो उसमें से जो इलेक्ट्रॉन्स, जो नेगेटिव पार्टिकल जो निकले थे वो एनोड की ओर मूव कर रहे थे, और जो आपका पॉजिटिव आयन जो रह गया वो किसके ऊपर, किसकी साइड में मूव करेगा, वो कैथोड की एनोड की साइड में मूव करता है, ठीक है ना। तो ये डिस्कवरी इसके बाद हुई इलेक्ट्रॉन के। तो देखिएगा, तो इससे रे को ही हमने क्या बोला, एनोड रेज। तो सबसे पहली बात यह है कि यहाँ पर देखेगा तो कैरेक्टरिस्टिक ऑफ एनोड रेज, सबसे पहली बात इसमें ये चीज़ है कि <clears throat> ई बाई एम कांस्टेंट नहीं होता। आपका जो आपका इलेक्ट्रॉन होता है उसका जो ई माई ई बाई एम होता है, चार्ज बाई मास, वो कांस्टेंट होता है, जबकि इसका कांस्टेंट आपका बिल्कुल भी नहीं होता। Dependence on on nature of gas taken in discharge tube. सबसे बड़ी बात क्या है, जो आपका कैथोड रेज थी वो गैस के नेचर पे डिपेंड नहीं कर रही थी। और इसमें क्या होता है, जो डिस्चार्ज ट्यूब में जो आपका गैस ली गई है उसके ऊपर डिपेंड करती है। दूसरी बात, एनोड और <coughs> एनोड या canal rays are simply the positively charge gaseous ion. तो ये सिंपली क्या होती है, पॉजिटिवली चार्ज गैसियस आयन होता है, क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन था वो इधर चला गया। जैसे कि सपोज करिएगा आपका <coughs> जैसे कि आपका कोई गैस है, जैसे कि हीलियम है, तो हीलियम से एक इलेक्ट्रॉन निकल गया तो एच ई पॉजिटिव रह जाएगा इलेक्ट्रॉन। तो ये जो इलेक्ट्रॉन जा रहा था, जो नेगेटिव पार्टिकल जा रहा था, वो कैथोड की ओर जा रहा था, और जो ये जो रहा तो ये गैस के ऊपर, तो क्योंकि इलेक्ट्रॉन तो इलेक्ट्रॉन होता है, और आपका चाहे वो इलेक्ट्रॉन आपका कोई दूसरी गैस जैसे कि नियॉन से निकला हो, किसी से भी निकला हो, तो जैसे कि नियॉन से निकल गया, फॉर एग्जांपल हम ले लेते हैं जैसे कि एन पॉजिटिव, वैसे तो इलेक्ट्रॉन निकलना है क्योंकि इनर्ट गैस है, तो जैसे कि नियॉन से निकला है तो ये एक इलेक्ट्रॉन, तो इलेक्ट्रॉन क्या है, कैथोड रेज जो बनी है वो इलेक्ट्रॉन से बनी है, तो इलेक्ट्रॉन का तो चार्ज ये भी सेम, ये भी सेम, परंतु आपका यदि गैसेज अलग-अलग है तो आपके आयन भी आपके अलग-अलग होते हैं। तो आपका एनोड रेज क्या होते हैं देखेगा, एनोड और canal rays are simply the positively charge gaseous ion, ठीक है ना। और जो इसका charge by mass ratio of anode rays is smaller than that of cathode rays. तो आपको एक बात और ध्यान रखनी है, जो इसका चार्ज बाई मास रेशो होता है वो किससे छोटा होता है, आपका <coughs> जो आपकी कैनाल रेज होती है उससे छोटा होता है। स्मॉलेस्ट एंड लाइटेस्ट पार्टिकल, तो एक्चुअल में प्रोटॉन आपका क्या है, प्रोटॉन क्या है, हाइड्रोजन, ठीक है। हाइड्रोजन का जो एच पॉजिटिव होता है, हाइड्रोजन से यदि एक निकल जाए तो ये क्या बन गया, हाइड्रोजन आयन जो बना है, इसको हम जनरली क्या बोलते हैं, प्रोटॉन बोलते हैं। तो हाइड्रोजन आयन सा जो ये बनता है इसको हमने क्या माना गया है, प्रोटॉन मानते हैं हम इसको। तो smallest and lie-, lightest particle, ion was obtained from hydrogen and was called proton. तो एच पॉजिटिव को क्या है, प्रोटॉन बोलते हैं। प्रोटॉन वाज कैरेक्टराइज 1919 में इसे कैरेक्टराइज किया गया था। तो नेक्स्ट आता है डिस्कवरी ऑफ न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन की क्या डिस्कवरी है, वै-, डिस्कवरी है। वैसे तो न्यूट्रॉन की डिस्कवरी 1932 में चैडविक ने की थी, बहुत लास्ट में जाके हुई थी ये, ठीक है ना। पर ये कैसे हुआ था, तो एक्चुअल में क्या था कि जो एटॉमिक मास है और एटॉमिक नंबर है, जो आपका एटॉमिक मास और एटॉमिक नंबर सपोज करिएगा, क्योंकि एटम क्या होता है, न्यूट्रल होता है, ठीक है ना। जितने प्रोटॉन आपके यहाँ पर होते हैं इतने इलेक्ट्रॉन आपके बाहर होते हैं कोई एटम, बट इनका जो मास होता है <laughs> जो न्यूक्लियस का मास होता है, जैसे कि एटॉमिक मास है ना, और आपका एटॉमिक नंबर, ये दोनों क्या थे आपके, ये सिमिलर नहीं थे, इनमें डिफरेंस था। तो इसका मतलब चैडविक ने सोचा कि कोई एक और पार्टिकल है जो कि न्यूट्रल है और जो, अ, जिस जो न्यूट्रल है और उसी को नाम क्या दिया उसने, न्यूट्रॉन। तो उसने क्या किया, बेरिलियम लिया, बेरिलियम फोर बी नाइन, और उस पर उसने क्या किया, alpha particle. Alpha particle generally क्या होता है, two H E four particle, उस पर बमबारी की, बम्बार्डमेंट की। तो जब इस पे बम्बार्डमेंट की तो यहाँ से उसने क्या देखा, <coughs> सिक्स कार्बन, तो four twelve plus zero N one, तो उसे एक पार्टिकल मिला जिससे कार्बन बन गया प्लस आपका न्यूट्रॉन। तो इस पार्टिकल को उसने क्या नाम दिया, न्यूट्रॉन। तो देखिएगा इसमें डिस्कवरी ऑफ न्यूट्रॉन, तो Chadwick bombard thin sheet of beryllium with alpha particle, neutral particle having mass slightly greater than that of proton were emitted. तो उसने क्या देखा कि एक पार्टिकल जिसका बहुत ही स्लाइटली, ठीक है, स्लाइटली मास क्या होता है, ज़्यादा होता है, बहुत हल्का सा मास किससे ज़्यादा होता है, प्रोटॉन से ज़्यादा होता है, तो वो पार्टिकल <coughs> एमिट हुआ और उस पार्टिकल को नाम क्या दिया आपका, आपका क्या, क्या नाम दिया उसका, न्यूट्रॉन। तो देखिएगा ये आपका अल्फा पार्टिकल सोर्स है जहाँ से अल्फा पार्टिकल आपके एमिट किए जा रहे हैं, और ये आपकी बेरिलियम की सीट है। इस बेरिलियम की सीट से आपका न्यूट्रॉन पार्टिकल निकला ये वाला, ठीक है, और ये पैराफिन वैक्स के ऊपर जाके अटैक हुआ। तो पैराफिन वैक्स ने क्या किया यहाँ पर, ये क्या होता है, पैराफिन वैक्स आपका क्या होता है, ये प्रोटॉन रिच सरफेस होता है। तो जैसे ही ये न्यूट्रॉन जो होता है इसके ऊपर जाके स्ट्राइक करता है तो प्रोटॉन क्या होता है, ये प्रोटॉन यहाँ से निकल जाता है। इसका मतलब जो न्यूट्रॉन है उसका कहीं ना कहीं वेट जो है वो प्रोटॉन से ज़्यादा है, तभी यहाँ से इस प्रोटॉन को ये रिप्लेस कर पाता है। तो इसी व-, इस एक्सपेरिमेंट से पता चला कि प्रोटॉन का जो मास होता है वो कुछ थोड़ा हैवियर होता है, किससे, आपके जो न्यूट्रॉन का मास होता है वो हैवियर होता है वो प्रोटॉन के मास से। तो ये चीज़ें हैं, जैसे कि इलेक्ट्रॉन है, है ना, सिंबल क्या होता है ई, चार्ज कितना होता है इस पे minus one point six multiply ten to power minus nineteen, जो कि आपका किसने बताया था, आपका मिलिकन ने बताया था। प्रोटॉन इसका सिंबल पी, बस इस पे पॉजिटिव चार्ज, न्यूट्रॉन जीरो जो कि चैडविक ने होता है, ठीक है। इसका mass nine point one multiply ten to power minus thirty one, और यहाँ पर देखिएगा आपका ये देखिएगा प्रोटॉन का कितना होता है one point six seven two six two multiply ten to power minus twenty seven. और यहाँ पर देखिएगा ये देखो ये दोनों चीज़ सेम है, सिर्फ कितना स्लाइटली ज़्यादा है आपका न्यूट्रॉन का mass one point six seven, four nine four nine multiply ten to power minus twenty seven. Clear. तो मास ऑफ प्रोटॉन जो होता है वो कितना मल्टीपल होता है इलेक्ट्रॉन के मास से, 1836 मल्टीपल होता है, और जो न्यूट्रॉन का मास होता है वो कितना मल्टीपल होता है, 1839, अ, मल्टीपल होता है किसके, इलेक्ट्रॉन के मास। अब हम नेक्स्ट डिस्कस करते हैं थॉमसन प्लम पुडिंग मॉडल, ठीक है, जो कि <coughs> आपका प्लम पुडिंग मॉडल आया जब इलेक्ट्रॉन का डिस्कवर हो चुका था। तो देखिएगा तो ये प्लम पुडिंग मॉडल क्या कहता है, ये थॉमसन ने दिया था, जे जे थॉमसन ने इसे वाटरमेलन मॉडल भी कहते हैं। तो इसमें क्या होता है कि इसने क्या कहा था कि जो आपका अ, क्योंकि जब इलेक्ट्रॉन डिस्कवर हो चुका तो अब इसका कहीं ना कहीं ये होने लगे कि ये एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन रहते कहाँ हैं, तो इसके ऊपर बात चलने लगी। तो सबसे पहला जो मॉडल आया ये आपका प्लम पुडिंग मॉडल आया। उसने कहा कि जो एटम होता है ये स्फेरिकल होता है और जो आपका पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि जब थॉमसन ने मॉडल दिया था उस टाइम प्रोटॉन डिस्कवर नहीं हो पाया था, ठीक है ना। तो सिर्फ इतना था कि इलेक्ट्रॉन नेगेटिव चार्ज होता है और उसमें पॉजिटिवली, अ, चार्ज कुछ मतलब पॉजिटिव चार्ज होता है, परंतु वो डिस्कवर नहीं हो पाया था कि वो क्या होता है। तो उसने क्या कहा था कि whole positive charge spread throughout the atom, clear. तो यहाँ पर जो आपका पॉजिटिव चार्ज होता है वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है और इसमें जो इलेक्ट्रॉन होता है तो फर्स्टली क्या बताया था, positively charge spread throughout the uniformly distributed. Positively charge जो होता है वो एटम के अंदर एक समान रूप से यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है और एट-, जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो उसके अंदर, अ, एम्बेडेड रहते हैं। कैसे, जैसे कि वाटरमेलन के अंदर आपने क्या देखा होता है, सीड, ठीक है ना। तो ये चीज़ था। और दूसरी बात इसने कहा था, इसने इसकी न्यूट्रलिटी, जो न्यूट्रलिटी होती है मतलब कि ना, ना तो ये एटम होल एटम, अ, ना तो आपका ये पॉजिटिव होता है ना ही नेगेटिव होता है। इसका मतलब यह है कि जिसमें जितना पॉजिटिव चार्ज होता है वो नेगेटिव चार्ज के इक्वल होता है, इसलिए न्यूट्रलिटी को भी एक्सप्लेन किया था इसने। तो देखिएगा यहाँ पर, तो atom is a sphere in which positive charge is uniformly distributed. दूसरी बात, electrons are embedded in sphere, ठीक है ना, उसके अंदर एम्बेडेड रहते हैं, धसे हुए रहते हैं। Explains chemical neutrality of atom, तो इसने किसको एक्सप्लेन किया था, उसकी न्यूट्रलिटी को भी एक्सप्लेन किया था। ड्रॉबैक क्या रहा, ये मॉडल क्यों फेल हो गया, ये मॉडल इसलिए फेल हो गया, consider, uh, considers mass to be, uh, evenly spread across the atom. सबसे बड़ी बात इसने क्या किया था <coughs> कि consider mass to be, uh, evenly speedily across the atom, सबसे पहली बात है। दूसरी बात, its static model doesn't reflect the movement of electrons. तो ये स्टैटिक मॉडल था क्योंकि इसने क्या कहा था, अ, थॉमसन ने कि जो इलेक्ट्रॉन है वो एम्बेडेड है, तो ऐसा तो पॉसिबल हो नहीं सकता, ठीक है ना, कि इलेक्ट्रॉन क्या है, धसे हुए है, बस एक जगह आ, आ, आपका क्या है, स्थिर है, ठीक है ना, वो मूवमेंट नहीं कर रहे। तो इसका मतलब ये है, तो ये क्या कर रहा है, ये its static model doesn't reflect the movement of electrons, ठीक है ना। तो <coughs> तो ये इसके मूवमेंट वगैरह के बारे में ये स्टैटिक मॉडल था। इसने इस, ये बताया कि इलेक्ट्रॉन सिर्फ आपका धसे पड़े हैं, एम्बेडेड है, वो मूवमेंट नहीं कर रहे हैं। Couldn't explain the stability of an atom, और उसकी स्टेबिलिटी को भी ये एक्सप्लेन नहीं कर पाया। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो आपका रदरफोर्ड मॉडल है, जो आपका थॉमसन मॉडल के बाद आया। उसने क्या किया, किस प्रकार से इनको कमियों को दूर किया और दूर करने के बाद अपना मॉडल रखा, ठीक है ना। तो इसको न्यूक्लियर मॉडल, नेक्स्ट लेक्चर हमारा न्यूक्लियर मॉडल पे होगा जो रदरफोर्ड ने दिया था, ठीक है ना, कैसे न्यूक्लियस का डिस्कवर हुआ, ठीक है ना। फिर रदरफोर्ड के बाद हम वहाँ पे डिस्कस करेंगे क्या ड्रॉबैक रहे कि रदरफोर्ड मॉडल भी आपका, क्या ड्रॉबैक कि वो फेल हो गया। फिर उसके बाद आपका नील बोर मॉडल आया, ठीक है। और तो नेक्स्ट लेक्चर हम रदरफोर्ड मॉडल के जो एटॉमिक मॉडल था रदरफोर्ड मॉडल का, उसके ऊपर डिस्कस करेंगे। Thank you.